नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। हिंदुस्तान में लोकतंत्र के अंदर भी ये परंपरा रही है, पक्ष और प्रतिपक्ष, लेकिन इस परंपरा को धीरे-धीरे खत्म कर दिया गया। अब अपोजिशन लीडर यानी विरोधी दल के नेता सचमुच में दुश्मन हो गए हैं। इन लोगों को प्रतिद्वंदिता, प्रतिस्पर्धा नहीं चाहिए, बल्कि केवल शत्रुता चाहिए और इसलिए विपक्ष का सारा एजेंडा निगेटिव होता जा रहा है, नकारात्मक विपक्ष है, जबकि विपक्ष को सकारात्मक होना चाहिए। जब विपक्ष का किसी नेता बनता है और उसे सदन में एक पद दिया जाता है तो उसे कहा जाता है नेता प्रतिपक्ष, यानी कि अपनी बात आप रख सकते हैं, सरकार से सवाल पूछ सकते हैं, सरकार को सुझाव दे सकते हैं और सरकार को उस सुझाव मानने के लिए एक सही तरीके से कोऑर्डिनेशन बिठा सकते हैं। लेकिन यहां पर विपक्ष का मतलब हो गया है कि पूरी तरीके से केंद्र सरकार के खिलाफ आवाज उठाओ, उसकी छवि को धूमिल करने की कोशिश करो, पीएम को जितना हो सके आलोचना न करो, बल्कि भद्दी टिप्पणियां उनके खिलाफ करो, तानाशाह बोलो, उनको डिक्टेटर बोलो, उनके खिलाफ जितनी आपत्तिजनक विवादित टिप्पणियां करनी है वो टिप्पणियां करो और देश के विकास में योगदान आपका होने वाला है उसे भी रोक दो। किसी तरीके से देश में अराजकता का माहौल पैदा करो ताकि बदनामी किसकी हो, जो केंद्र के कुर्सी पर बैठे हैं, यानी पीएम मोदी को बदनाम करने के चक्कर में इन लोगों ने क्या कर लिया है, पूरे देश के बदनाम करना शुरू कर दिया और देश के विकास की गति को रोकने की कोशिश की है। इसलिए पीएम मोदी ने एक बैठक में, यानी नीति आयोग की बैठक में 22-23 मिनट के भीतर विपक्षी पार्टी के 9 मुख्यमंत्रियों की औकात बता दी। ये लोग बाइकाट कर रहे हैं, वहां जाएंगे नहीं, बैठक में शामिल नहीं होंगे और ये बताएंगे नहीं कि ये बैठक है क्या, नीति आयोग है क्या, नीति आयोग का काम क्या है। इन लोगों को इससे मतलब नहीं है, देश की जनता को क्या बताना है इससे भी मतलब नहीं है, क्योंकि देश के जनता को भ्रमित करने के लिए कई और तरीके हैं जिसका इस्तेमाल ये लोग हथियार की तरह करते हैं, लेकिन विकास की बात नहीं करते। बाहर में आएंगे चार पांच रटे रटाए शब्द जो यूनिवर्सल माना जाता है, हिंदुस्तान से लेकर अमेरिका जैसे विकसित देश तक हर जगह यही चार पांच शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है। उसमें दो चार शब्द जो हैं वो हिंदुस्तान में ऐड कर दिया जाता है, जैसे महंगाई, बेरोजगारी, देश प्रथम हो या फिर लोगों के लिए काम करना जरूरी हो। यहां पर नया शब्द जोड़ा जाता है, अल्पसंख्यक, दलित, पिछड़ा, इन लोगों के लिए क्या काम किया जा रहा है। किसानों की समस्या पूरी दुनिया में ऐसे ही बताई जाती है विपक्षी पार्टियों के भीतर, और ये एक यूनिवर्सल वर्ड जो है उसका इस्तेमाल ये लोग करेंगे। इसलिए नीति आयोग की बैठक का बाइकाट करना, इनकी गंभीरता को समझिए। नीति आयोग का मतलब क्या होता है? National Institute for Transforming India, यानी कि देश को बदलने के लिए एक संस्था बनाई गई जिसमें थिंक टैंक होते हैं, यानी कि वो देश में कौन-कौन सी पॉलिसी लागू होगी, कैसे पॉलिसी लागू होनी चाहिए, विकास के लिए आगे का कदम क्या होना चाहिए, केंद्र सरकार कैसे राज्य सरकारों को सहयोग कर सकती है और राज्य सरकार कैसे केंद्र सरकार से कह सकती है कि हम इस योजना को लागू करना चाहते हैं, हमारे राज्य में ऐसी समस्या है, इसके लिए एक ऐसी नई योजना बनाए हैं जिसमें आपके सहयोग की जरूरत है। अगर केंद्र राज्य के बीच सहयोग होगा तो योजना आगे बढ़ेगी। लेकिन इन लोगों को इससे मतलब नहीं है कि किस जगह से विकास के लिए कुछ नई चीजें मिल रही है। इन लोगों को सिर्फ मतलब है कि हम कैसे करोड़ों करोड़ अरबों रुपया केंद्र सरकार से लें और यहां अपने कार्यकर्ताओं, नेताओं जो कि इनको चुनाव जिताने के लिए काम करते हैं उनके बीच बांटें और फिर बड़े-बड़े नेताओं के खातों में करोड़ों रुपया जाए, ये डकार जाए, करोड़पति बने, अरबपति बने, यही इनके नियति है। इसलिए अगर देखा जाए तो किस आधार पर इन राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने नीति आयोग की बैठक का बहिष्कार किया, चाहे तेलंगाना की बात हो, तेलंगाना के मुख्यमंत्री हो या फिर हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हो या फिर कर्नाटक के मुख्यमंत्री हो, ये तीन स्टेट ऐसा है जहां पर अभी कांग्रेस की सरकार है। इन लोगों को अपनी बात उठाने के लिए सदन के अंदर यानी लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष की भूमिका में राहुल गांधी हैं। ये बजट की बात जो कर रहे हैं, बजट में हमें कुछ नहीं मिला इसके लिए बाइकाट करेंगे। बजट की बात, बजट पर चर्चा के दौरान राहुल गांधी भी अपनी बात रख सकते हैं और कई कांग्रेस के नेताओं ने भी अपनी बात सदन के पटल पर रखा, लोकसभा में भी और राज्यसभा में अपनी मांग रख सकते हैं। लेकिन अगर आप नीति आयोग की बैठक में जाते, आप अपने प्लान बताते, पॉलिसी बताते, जो रेवंत रेड्डी कुछ समय पहले दिल्ली दौड़कर आए थे, यहां पर मनोहर लाल खट्टर से बात की, क्योंकि उन्हें अर्बन डेवलपमेंट के लिए, हेल्थ सेक्टर के लिए, इन सब के लिए काम करना था। अमित शाह से बात की और उन्होंने राजनाथ सिंह से भी बात की, मुलाकात की, कहा कि आप लोग मंत्री हैं और हमें इन सेक्टर में, डिफेंस सेक्टर में भी हमें कुछ काम करना है, अर्बन सेक्टर में, अर्बन डेवलपमेंट में काम करना है, हमें हेल्थ सेक्टर में हेल्थ टूरिज्म का अड्डा बनाना है तेलंगाना को, इसके लिए केंद्र से सहयोग की जरूरत है। एक सहयोग की जरूरत है, मंत्रियों ने कहा हम सहयोग देंगे, लेकिन आप सार्वजनिक तौर पर जब बैठक हो रही है, प्रधानमंत्री मोदी उसकी अध्यक्षता कर रहे हैं, तो आप बाहर निकलकर कह रहे हो हमारे साथ डिस्क्रिमिनेशन हुआ है, इसलिए हम उस बैठक का बायकॉट करते हैं। ये राजनीतिक स्टंट अपने स्टेट के लिए नहीं, अपने वहां के लोगों के लिए नहीं, बल्कि केवल राजनीति के लिए कर रहे हो कि हम किसी भी तरीके से केंद्र के साथ सहयोगी रवैया, सहयोगात्मक रवैया नहीं अपना सकते। उसी तरीके से पिनराई विजयन को देखिए, एम के स्टालिन को देखिए, या फिर ArvindKejriwal जो जेल के अंदर है अभी, उसको दिल्ली के किसी भी मंत्री को भेज जाना चाहिए, या फिर पंजाब में उसकी सरकार है, भगवंत मान को जाना चाहिए। हेमंत सोरेन अभी अभी जेल से बाहर आया और फिर से मुख्यमंत्री बन गया है और उसके बाद एक बैठक का बाइकाट कर रहा है। mamata banerjee वहां जाती हैं ड्रामा क्रिएट करने के लिए कि हमें बजट में कुछ नहीं मिला, इस बात की चर्चा नीति आयोग में करोगी। आपको पहले यह बताना चाहिए कि आपने केंद्र सरकार की योजनाओं का क्या मखौल पश्चिम बंगाल में उड़ाया है। जिस तरीके से अभी पीएम श्री योजना लाई गई, जो एजुकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान ने सारे स्टेट को लेटर लिखकर कहा कि देखिए ये बेहतर योजना है, प्रधानमंत्री के नाम जोड़े होने से mamata banerjee को चिंता हो गई, परेशानी हो गई कि नहीं नहीं ये योजना तो हम चलाए नहीं सकते, क्योंकि ये पीएम श्री योजना क्या है? पीएम श्री योजना है prime minister school for rising India, मतलब देश को आगे बढ़ाने के लिए कुछ मॉडर्न स्कूल खोले जा रहे हैं, जिसके लिए सैकड़ों करोड़ का बजट है। हर स्टेट में कुछ ऐसे मॉडर्न स्कूल खोले जाएंगे कुछ कुछ दूरी पर। इससे आपको ऐतराज है। mamata banerjee ने इस योजना में कॉन्ट्रैक्ट साइन करने से मना कर दिया कि जब हम स्टेट गवर्नमेंट है जो 40% इस योजना पर खर्च कर रही है, तो उसमें पीएम शब्द क्यों जोड़ा हो? उसमें पीएम शब्द जोड़ा हुआ है, उसमें नरेंद्र मोदी शब्द नहीं जोड़ा हुआ है। mamata banerjee को अगर थोड़े भी आंखों में शर्म है तो ये बताना चाहिए कि सैकड़ों योजनाएं, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, इंदिरा आवास योजना, आज पीएम आवास योजना हो गया है, ये जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, संजय गांधी के नाम पर ये जो सारे योजनाएं अवार्ड चल रहे हैं, उसका विरोध करने की हिम्मत, औकात इन लोगों के अंदर नहीं रही। ये कांग्रेस के ही उपज थे। आज सिर्फ पीएम नाम जुड़ा हुआ है, पीएम अगर जुड़ा हुआ है, कल आप ये संभावना रखो कि जब किसी दूसरी पार्टी की सरकार बनेगी, प्रधानमंत्री के पद पर कोई और बैठा होगा, लेकिन पोस्ट तो प्रधानमंत्री ही कहलाएगा, पीएम ही कहलाएगा, लेकिन फिर भी रिजेक्ट कर दिया उनके उस जो योजना पर खर्च किए जाने वाले पैसे थे 530 करोड़ रुपया, उसे ब्लॉक कर दिया गया। उसी तरीके से mamata banerjee बजट की बात कर रही हैं। वो ये नहीं कह सकती थी niti aayog की बैठक में कि अभी हमारे यहां मनरेगा में, पीएम आवास योजना में, पीएम आवास योजना जो है वो रूरल एरिया के लिए अलग है, अर्बन एरिया के लिए अलग है। इन योजनाओं में जो पैसे केंद्र सरकार को देना है और जो जांच चल रही है जिसमें कई फर्जी नाम पाए गए हैं, उस पर जल्दी से उसकी कार्रवाई पूरी कीजिए और उसका फंड रिलीज किया जाना चाहिए, मनरेगा का फंड रिलीज किया जाना चाहिए। या ये बोलती कि पश्चिम बंगाल की सरकार कुछ नई योजनाएं लाना चाहती है, उसमें केंद्र सरकार के सहमति और साथ ही सहयोग की जरूरत है, ये नहीं कहेंगी। वहां पर जाकर राजनीतिक स्पीच देना है और फिर जब उनको बोला जाएगा कि ये मंच थिंक टैंक का है, पॉलिसी मेकर का है, आप अपने स्टेट से क्या-क्या पॉलिसी संबंधित कुछ ब्लूप्रिंट लेकर आई हैं ये बताइए, तो इन लोगों को समस्या होने लगती है। इनकी आदत क्या हो गई है, हर जगह पर जहां खड़ा हो, जहां आपके सामने माइक मिल जाए, वहां राजनीतिक भाषणबाजी करना है। इन लोगों को ये आता ही नहीं है कि विकास के काम कैसे होते हैं, ये तो सारे अधिकारियों का काम है, छोटे-मोटे काम करते रहो और हम केवल हर जगह पर खड़ा हो, माइक हाथ में हो, तो उसी समय से राजनीतिक बयानबाजी शुरू हो गई। उस समय से ये लोग बात करने लगते हैं मुसलमानों का, हिंदुओं का, डेवलपमेंट का, महंगाई का, बेरोजगारी, ये सारे रटे रटाए डायलॉग हैं, वही बोलेंगे। लेकिन niti aayog की बैठक में नहीं चलेगी। इसलिए पीएम मोदी ने 20-22 मिनट के अंदर इन सारे 9 मुख्यमंत्रियों की औकात बता दी। 2047 विकसित भारत की बात की। ये थिंक टैंक संस्थान है, यहां पर पॉलिसी बनाई जाती है और ये विपक्षी पार्टियों के मुख्यमंत्री, ये लोग अगर बाइकाट करेंगे तो क्या केंद्र सरकार उन राज्यों को दरकिनार कर देगी? जनता उसे दरकिनार करेगी। इसलिए इस बात की चिंता नहीं है कि इन राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने बाइकाट किया, बल्कि इस बात की चिंता करो कि इन राज्यों में इनको जवाब देने के लिए क्या करना है। विकास तो होगा, केंद्र सरकार अपना काम करते रहेगी, नेशनल हाईवे बनते रहेंगे, वहां पर रेलवे का डेवलपमेंट प्रोजेक्ट होता रहेगा, बुलेट ट्रेन चलेगा ही और विकास की योजनाएं बंद नहीं होगी, लेकिन इसके हाथों से छीन जाएगी। जो ये लोग बार-बार ये कह रहे हैं कि हमें करोड़ों करोड़ का पैकेज क्यों नहीं दिया गया, ये पैकेज नहीं मिलेगा, बल्कि केंद्र सरकार अपने आधार पर काम करेगी। जिस मिनिस्ट्री का जो दायित्व है वो उन स्टेट में भी विकास का काम करो, जनता इसका जवाब देगी और इन लोगों को लात मार के कुर्सी से निकालेगी। हेकड़ी निकल गई। अब जैसे ही इन लोगों ने बाइकाट की बात की है, अपने अपने मंत्रालयों में भी झगड़ा शुरू हुआ है। और अब आगे जो प्लानिंग है पीएम मोदी की कि इन लोगों को ये जो बाइकाट बाइकाट का खेल खेल रहे हैं, इनकी हेकड़ी निकालना जरूरी है। ये लोग केवल राजनीतिक मंच समझते हैं हर जगह को, इसलिए राजनीतिक मंच का जवाब राजनीति से और फिर प्लानिंग का जवाब प्लानिंग से दिया जाएगा। इसलिए इन नौ मुख्यमंत्रियों की हेकड़ी निकल चुकी है और mamata banerjee तो रोती चिल्लाते हुए भागी कि कैसे अब मुंह दिखाएं, हम क्या जवाब दें, क्योंकि हम तो गए थे वहां पर कुछ और करने के लिए, हो कुछ और गया, क्योंकि आदत से मजबूर हैं। जहां बैठेंगे, जहां माइक मिलेगा, वहां हम सिर्फ एक ही बात करेंगे और वो है राजनीतिक। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।